dhoom 4 में शाहरुख खान को लेकर डायरेक्टर राकेश रोशन शानदार रिएक्शन सामने आया है। राकेश रोशन dhoom 4 में शाहरुख के होने पर राय जाहिर करते हैं कि dhoom 4 से बहुत बड़ा एक्शन सिनेमा इंडिया में लेकर आने वाले हैं और dhoom 4 बॉलीवुड इंडस्ट्री को बदल कर रख देगा। फिल्म हमें हॉलीवुड लेवल का एक्शन देखने को मिलेगा और सारे रिकॉर्ड टूट जाएंगे। वही फिलहाल दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शाहरुख खान dhoom 4 में बहुत बड़े लेवल पर एक्शन करने जा रहे हैं। अगर ये फिल्म विदेशों में रिलीज होती है तो बहुत बड़ा रिकॉर्ड बनेगा। वही किंग खान ने अपनी पठान के दूसरे पार्ट के लिए भी शूट किया है। वही किंग खान अपनी अगली फिल्मों की लिस्ट तैयार कर चुके हैं, जिसमें वो एक के बाद एक एक्शन फिल्म साइन कर रहे हैं। शाहरुख एक फिल्म राज एंड डीके के साथ कर रहे हैं, वही दूसरी साउथ डायरेक्टर लोकेश कनगराज के साथ और तीसरी फिल्म करण जौहर, वही राजामौली जैसे बड़े डायरेक्टर भी शाहरुख के साथ काम करने को तैयार हैं। धूम फिल्म की शूटिंग मुंबई के बाद विदेशों में होगी। वही रेड चिल्ली इसमें वी एफ एक्स का काम करेंगे, जो इंडिया की बेस्ट वी एफ एक्स कंपनी है और इसके मालिक भी खुद शाहरुख खान ही हैं। इसके अलावा आपको आने वाले समय में शाहरुख खान की काफी फिल्में देखने को मिलेगी जिसमें शाहरुख एक्शन ही करते नजर आएंगे। अगर ये फिल्म बनती है तो बॉक्स ऑफिस पर बवाल मचा देगी और इतने बड़े रिकॉर्ड बनेंगे कि इंडियन सिनेमा हिल जाएगा। कि डंकी के बाद अब शाहरुख साउथ के सबसे बड़े डायरेक्टर लोकेश कनगराज के साथ फिल्म बनाने वाले हैं। फिल्म आएगी और अब इसके बाद वह अपने अपकमिंग प्रोजेक्ट में लग गए हैं। फिलहाल की अपडेट के मुताबिक किंग खान इस बात से बेहद खुश हैं कि उनका साल कैसा गुजरा, क्योंकि उनकी मेहनत अच्छी रही और फिल्में बॉक्स ऑफिस पर धूम मचा रही हैं। खबरों की माने तो शाहरुख खान साल 2024 के अगले महीने में 3 फिल्मों की अनाउंसमेंट कर सकते हैं। उन्होंने कहा, इंडस्ट्री में हर कोई उनके अगले प्रोजेक्ट के बारे में जानने के लिए एक्साइटेड है, लेकिन एसआरके किसी भी फिल्म को चुनने में कोई जल्दबाजी नहीं करेंगे।